मनुष्य का मस्तिश्क एक अद्भुत सरचना है परंतों दोस्तों इसकी भी एक सीमा है हमारे कई जन्मों की जो यादें हैं जो हमारा ज्ञान संग्रैत हैं हमारे अगले जन्म में भी वो साथ चलता है हम कोई भी नई चीज कभी नहीं सोच सकते वो पहले से ही हमारे मस्तिश्क में होती है यह ठीक वेसा ही है जैसा एक कंप्यूटर में कोई डाटा पहले से फीड होता है वो ही हमें रिजल्ड के रूम में प्राप्त होता है कंप्यूटर कुछ नया नहीं सोच सकता वो पुरानी जानकारियों के संग्र को ही हमें प्रस्तुत करता है उसका एक परिणाव निकालता है उसी प्रकार हमारा मस्तिश के भी कई जन्मों की यादों को संजोय होया है हम कोई भी बात नहीं नहीं सोच सकते हैं सपने में भी जो चीजें हमें दिखाई देती हैं वास्ता में हमने उनको कभी कहीं कहीं देखा होगा। रामयाण में एक वर्णन आता है जिसमें लक्षमण से प्रभु श्री राम कहते हैं कि देखिरन कितना सुनेरा प्रतीत होता है। प्रभु श्री राम कहते हैं कि जो चीजें इस प्रत्वी पर नहीं हैं वो चीजें भी कहीं कहीं किसी लोग में हैं। अर्थात जो हम सोच सकते हैं वो सब चीजें कहीं कहीं मौझूद हैं। क्योंकि उनकों हमने कभी न कभी देखा है। तभी वो हमारे सपनों में कलपलाओं में आती है। इसलिए हम देखते हैं किसी की बुद्धी मत्ता का विकास तो बहुत जादा हो जाता है और कोई मंद बुद्धी रहता है। या उसकी समुचित प्रतिभा का विकास नहीं होता है। तो उसमें कुछ पुरुजन्म के संसकारों का भी योगदान रहता है। तो मनुष्य को चाहिए कि वो लगातार हमारी बुद्धी का विकास करें। यदि पुरुजन्म में हमने ज्ञान प्राप्त नहीं किया है। तो वर्णा आता है कि काली दास ने गोर संगर्श करके, कठोर परिश्रम करके, इसी जन्म में ज्ञान प्राप्त किया था और महा कवी कहला है। तो यह मस्तिश बहुत अद्बुद है दोस्तों, इसकी रक्षा करें। इसको समुचित पोशन दें। अच्छे अच्छे विचार अपने मन में लाएं। मस्तिश का सदुप्योग करें। मानवता की भलाई के लिए इसका उप्योग करें। धन्यवाद। मेरा चेनल सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आये तो उसे लाइक करें। थेंक्यू।